दोस्तों नमस्कार। कंफ्यूजिंग वर्ड्स की श्रृंखला में सेट नंबर थ्री आपके सामने है और we are going to see ten more words, दस शब्द और सीखने जा रहे हैं हम लोग। दस शब्दों का ये होगा होगा ट्वेंटी वर्ड्स होंगे, there will be twenty words. और हमको इसमें देखना है जो कन्फ्यूजन होता है वो कैसे होता है। तो इस कन्फ्यूजन को हम लोग how to remove the confusion, confusion कैसे रिमूव करेंगे। कोलाइड का मतलब होता है टक्कर लगना। कोलाइड का मतलब टक्कर लगना। तो कोलाइड का जो नाउन बना है वो कोलिजन बना हुआ है। तो कोलिजन का मतलब हो गया टक्कर। There was a collision between a bus and a truck. Truck और बस के बीच में एक टक्कर थी। कल्यूड का मतलब होता है, ये वर्ब के रूप में कल्यूड है। कल्यूड का मतलब होता है साठ गांठ करना। तो कल्यूड का क्या हो गया? Collusion. There is a collusion between A and B. A और बी के बीच में साठ गांठ है, मतलब क्या है? गुप्त सहमति है किसी काम को, स्पेशली नकारात्मक निगेटिव पीस ऑफ वर्क के लिए हम कल्यूजन कहते हैं। कन्फाइड का मतलब होता है विश्वास करना, दैट इज कॉन्फिडेंट। अगर आप कॉन्फिडेंट हैं किसी के तो इसका मतलब क्या है? कॉन्फिडेंट, कॉन्फिडेंट, कॉन्फिडेंट। तो ये हम इसको कहते हैं विश्वास पात्र है कि मतलब हमने कहा कि वह मेरा कॉन्फिडेंट है। और कॉन्फिडेंट का मतलब होता है कि you are confident of doing something. जैसे हम आपसे कहते हैं are you confident of speaking English, क्या आप अंग्रेजी बोलने में आपको क्या है, विश्वस्त हैं, आपको कॉन्फिडेंस है, दैट इज कॉल्ड कॉन्फिडेंट। और वो कॉन्फिडेंट, कॉन्फिडेंट, कॉन्फिडेंट ये हो जाएगा। डेप्रिशिएट जो होता है मूल्य का घटना, हरास होना। जैसे अगर हम ये कहते हैं कि मैंने ये प्रॉपर्टी ली थी और इस प्रॉपर्टी का जो मूल्य है वो प्रॉपर्टी अप्रिशिएट की, तो अप्रिशिएट इज दस एंटोनिम, इसका डेप्रिशिएट का एंटोनिम है। तो अप्रिशिएट करेगी तो इसका मतलब ऊपर बढ़ेगी। यानी मान लीजिए कि हमने टेन लाख की कोई प्रॉपर्टी ली, तो वो प्रॉपर्टी अगर मान लीजिए ट्वेल्व लाख की हो तो दो लाख अप्रिशिएशन हो गया, अप्रिशिएट हो गया। लेकिन उसके बजाय अगर वो घट गई, एट लाख पे आ गई, तो दैट इज डेप्रिशिएट, उसका नाउन होता है डेप्रिशिएशन। तो डेप्रिशिएट मूल्य का घटना। और दूसरा जो वर्ड दिया गया दैट इज डेप्रिकेट। तो डेप्रिकेट का मतलब होता है विरोध करना। तो विरोध करना क्या हो जाएगा? He is a person of negative mentality, वह नकारात्मक सोच का व्यक्ति है। That is why he always deprecates, इसलिए वह हमेशा क्या करता है, डेप्रिकेट करता है, विरोध करता है। डेयरी और ध्यान दीजिएगा diary, both are difference. Different क्या है? डेयरी जो होता है डी ए आई है और डायरी में क्या है, डी आई ए है। नोट स्पेलिंग, जो स्पेलिंग है दोनों की, उसको आप थोड़ा ध्यान देंगे। डायरी और डेयरी, तो ये जो दिया गया है डेयरी, पहले डी ए आई और डायरी डी आई ए। डेयरी का मतलब आप लोग जानते हैं, बहुत अच्छे जानते हैं, दुग्धशाला, जहाँ से हम लोग दूध वगैरह लेते हैं। और डायरी, डायरी का मतलब हिंदी जो होती है वो दैनंदिनी होती है, एक्चुअली दैनंदिनी जिस पे हम अपनी चीज़ों को लिखते हैं, that is called diary. Number 25, dear and dear, दोनों में अंतर समझिएगा। जो पहला डियर दिया गया है वह प्रिय है और जो दूसरा डियर दिया गया है वह डियर, डी ए आर, वो डियर, डी अ, वो डियर, डी अ, ये दोनों दिया गया है। तो डियर का मतलब जो होता है डियर, ये प्रिय भी होता है और महंगा भी होता है, राइट। और ये डियर, ये हिरण है। माय डियर, ध्यान दीजिएगा, जैसे अगर हम बोलते हैं dear your deer is very dear, ये एक सेंटेंस है, dear your deer is very dear. तो मैंने कहा प्रिय तुम्हारा हिरण बहुत महंगा है। तो डियर जो आपका डियर, ये क्या हो गया, ये प्रिय या महंगा हो गया। डियर ये क्या हो गया, हिरण हो गया। डिफाई का मतलब होता है चुनौती देना। तो जैसे हम बोलते हैं कि he has no guts to defy you, भाव क्या है, उसके पास आपको चुनौती देने का, आपके विरोध करने का कोई हिम्मत नहीं है। डिफाई जो होता है, अंतर समझिएगा, here you find I, D five का मतलब होता है, डी फाइव इसका मतलब होता है देवता समान। तो students, some students defy their teachers, कुछ विद्यार्थी अपने अध्यापकों को देवता के समान पूजते हैं, देवत्व उनमें देखते हैं, दैट इज डिफाई। डाई इसका मतलब मरना, ही डाइड ऑफ कॉलरा, ठीक है, वह कॉलरा से मर गया। डाई ये जो दिया गया है रंगना होता है, तो you must dye these things, आपको इन चीज़ों को रंग देना चाहिए। एलिजिबल का मतलब होता है चुना जाने योग्य, इसका मतलब क्या होता है, जरा ध्यान दीजिए, पात्र होता है। तो you are eligible for this post, भाव क्या है, आप इस पद के लिए योग्य हैं, मतलब क्या हो गया, ध्यान रखेंगे इसको। जैसे अगर मान लीजिए कहते कोई vacancy, there is some vacancy और there a graduate degree is needed, a graduate degree is required, you are a graduate, that is why I can say that you are eligible for this post. अब आप चुने जाएंगे नहीं चुने जाएंगे अलग बात हो गई, लेकिन उस पद के लिए आप क्या हैं, आप योग्य हैं, आप पात्र हैं, दैट इज एलिजिबल। इलिजिबल, लेजिबल और इलिजिबल, अगर हम इल हटा दें यहाँ से तो क्या हो जाएगा, That can be read means readable हो गया। इल जो होता है वो नेगेटिव होता है, तो इलेजिबल होता है that which can not be read, जिसे पढ़ा नहीं जा सकता है, not readable, that is illegible. जैसे हम कहते हैं your hand writing is illegible, आपकी हैंड राइटिंग इलेजिबल है मतलब अपठनीय है। Next one is eminent. Eminent का मतलब प्रसिद्ध होता है और इमिनेंट का मतलब होता है आसन्न होता है, मतलब जो अभी होने वाला, शीघ्र होने वाला है। तो हम इसको ये कहते हैं एमिनेंट। एमिनेंट का मतलब ये होता है प्रसिद्ध। Mister Sharma is an eminent teacher. Mister Sharma एक प्रसिद्ध, एक प्रख्यात अध्यापक हैं। उसी प्रकार से हम कहते हैं the vacancy of CGL is imminent, बहुत जल्दी आने वाली है। तो इमिनेंट है, शीघ्र होने वाली, जल्दी आने वाली है। ईगोइस्ट का मतलब स्वार्थी व्यक्ति होता है और ईगोटिस्ट, ये छूट गया संजोग से, ईगोटिस्ट का मतलब होता है आत्मश्लाघी, यानी ऐसा व्यक्ति आत्मश्लाघी जो अपनी, अपनी ही बात बार बार कहता है। टी फॉर टॉक होता है और ईगो का मतलब आई होता है। तो यहाँ पे आप ईगोइस्ट को देखेंगे कि the person who always thinks about I, जो हमेशा अपने बारे में सोचता है। अगर कोई व्यक्ति केवल अपने बारे में सोचता है तो इसका मतलब वो क्या है, स्वार्थी है। और the person who talks, T for talk, जो अपने बारे में बात करता है वह क्या होता है, वह आत्मश्लाघी होता है। तो ईगोइस्ट ये हो गया, ईगोटिस्ट ये, अंतर समझ में आ गया होगा। Thank you very much.